देश में समय के साथ तेज बढ़ते मशीनी करण के चलते खेती करना बहुत आसान हो गया है और आपको बता दीं कि किर्शी में मशीनी करण को बढ़ावा देने में सबसे एहम योगदान ट्रेक्टर का रहा है खेत बनाने से लेकर फसल की थ्रेशिंग और गोदामों तक सामा पहुचाने का काम सब ट्रेक्टर के जरिये होता है आपको बता दूं कि ट्रेक्टर शब्द लेटिन भाषा से लिया गया है जिसका आर्थ है खीचना या यूं कहें कि इसे हलको या किसी सामान को खीचने वाली गाड़ी भी कहा जाता है ट्रेक्टर के आने से पहले खेतों जानवरों का इस्तिमाल होता था भारत में बैल उंट या भैस का तो अमेरिका में घोडे खचर का प्रयोग किया जाता था जो खर्चिला तो था ही साथ ही इसमें बहुत से परिशानियों का सामना करना पड़ता था लेकिन जब से ट्रैक्टर का अविशकार हुआ तब से बहुत जादा मदद मिलने लगी लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले ट्रैक्टर कब और कहां बना था और इसके अविशकार में किसका योगदान था अगर नहीं तो बने रही हमारे साथ आखिर तक इस वीडियो में ट्रैक्टर के अविशकार औ पारे में विस्तार से जानने के लिए जो लोग तकनीक के इतिहास को जानने समझने का प्रयास करते हैं वे जानती होंगे कि तकनीक का विकास अचानक नहीं होता बलकि एक स्टेज से दूसरे स्टेज की तरफ विकास की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है यही प्रतिक्रिय ट्रेक्टर के साथ भी थी आपको बता दें कि सबसे पहले शक्ति चलेती यानि खुद से गती पैदा करके चलने वाला कृषियोपकरण 19 भी शताबदी का आरहम विम्वना इस वहन से पहियों पर एक भाप इंजन लगा हुआ करता था जो कि एक बैल्ट की सहायता से इस कृष शी वाहन का विशकार 1812 में रिचर्ड ट्रेविथिक ने किया और इसे उस समय बॉर्ण इंजन की रूप में जाना जाने लगा बार्न इंजन का उपयोग मुख्य रूप से मकई निकालनी के मशीन को चलानी के लिए किया जाता था आपको बता दें कि रिचर्ड एडियो देख सकते हैं। फिर जैसे जैसे समय बीचता गया वैसे वैसे भाब ट्रेक्टर में कई तरह के विकास किये गए। भाब ट्रेक्टर में कुछ विकास होनी के बाद इसका इस्तिमाल खेत को तयार करने, बीज बोने और फसल काटने के लिए किया जाने लगा। आग लगने का खत्रा था फिर सन 1849 में जन में बेंजामिन लिरोई हॉल्ट ने भी ट्रेक्टर के अविश्कार में अपना प्रमख योगदान दिया उन्होंने ही पहली बार ट्रेक्टर के ऐसे चक्के डिजाइन किये थे जो खेतों में अपने भार को दूर तक फैला दीते थ जिससे ट्रेक्टर के गीले खेतों में फसने की एक गंभीर समस्या का हल निकाला जा सका आपको बता दें कि बेंजामिन हॉल्ट ने सन 1890 में ओल्ड बेट सी नामग 60 हॉर्स पावर का भाप से चलने वाला एक ट्रेक्टर बनाया फिर सन 1892 में जॉन फॉलिच नामग एक अम भग तीन मीर प्रतिघंटी की रफ्तार से चलाया जा सकता था इस प्रकार फॉलिच ने इसके डिजाइन को और भी बहतर बनाया और पहला गैसुलीन यानी पेट्रोल से चलने वाला ट्रेक्टर का विश्कार किया इनके सा विश्कार के बाद कई लोग अलग लग तरह से ग इंधन से चलने वाले इंजिन का उप्योग करते हुए सफल का पूर्वक ट्रेक्टर बनाया आपको बता दी कि भाप इंजिन के अविश्कार के बाद कई प्रकार के वाहनू को बनाने में सिर्फ कुछ ही लोग हाद आजमा रहे थे लेकिन समय के साथ पेट्रोल और डीजल इंजिन के अविश्कार के बाद बहुत से इंजिनियर और अमीर व्यापारी अलग-अलग तरह के वाहनू को बनाने में जुट गए थे ताकि उससे अच्छा मनाफ़ा कमाया जा सके इसी तरह ट्रेक्टर के अविश्कार में भी और भी बहुत से लोग अलग-अलग दीशो के बाद इन कृशी कारियों में जम का प्रियोग हुआ 1916 से 1922 के बीच सौसे अधिक कमपनियां कृशी उपयोग के लिए कृशी ट्रेक्टर का उतपातन करने लगी आपको बता दें की दे जॉइन डियर ने सबसे पहले 1837 में पहला स्टील का हल बनाया और 1927 तक उनकी कमपनी ने पहले ट्रेक्टर और स्टील के हल एक साथ तयार किये जिसका उपयोग उतपादक्ता बढ़ाने के साथ साथ खेतों को तीन पंक्तियों में जोतने के लिए किया गया 1930 के दशक तक ट्रेक्टरों में स्टील के पहिये होते थे लेकिन इसके बाद इसमें रबर के पहिये लगाए गए इसके बाद जॉन डियर कंपनी ने ट्रेक्टर के नए मॉडल आर को पेश किया जिसकी शक्ती 60 हॉर्स पावर से अधिक थी और साथ ही ये पहला डीजल ट्रेक आजादी के पहले और आजादी के कुछ दुनों बात तक भी भारत में ट्रेक्टर के वल बड़े राज घराने और जागीजदारों तक ही सीमित था उस समय भारत में ट्रेक्टर करिमान नहीं होता था मुखिरूप से रूस से ट्रेक्टर का हयात होता था लेकिन भारत में ह हरित क्रांती के चलते सरकारें भी कृषी के मशीनी करण में सहयोग करते हुए विदेशी ट्रेक्टर निर्माताओं को अधिक अफसर प्रदान करने लगी थी। जिस वजे से ट्रेक्टर का निर्मान भारत में 50 और 60 के तशक में 23 से हुने लगा था। इसके बाद भारत में 80 के दशक में ट्रेक्टर उद्योग में बड़े बदलाव आए और दशक के अंत तक 1,40,000 यूनिट प्रतिवर्ष का उत्पादन भारत में हुने लगा। फिर 1991 के आर्थिक सुधारों के बाद ट्रेक्टर उत्पादन की गती तेज हुई और 1990 के दशक के अंत तकी उत्पादन 2,70,000 यूनिट प्रतिवर्ष तक पहुँच गया। फिर 2000 के बाद नई सदी में प्रवेश करते हुए भारत ने ट्रेक्टर उत्पादन में अमेरिका को पीछे छोड़ दिया और आज के समय में भारत विश्व में सबसे ज़्यादा ट्रेक्टर बनाता है और इसका निर्यात भी करता है।